नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे infinite horizontal scroll animation using H T M L C S S. तो आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे इन्फिनाइटली हमारा टेक्स्ट भी स्क्रॉल कर रहा है और हमारी इमेजेस भी स्क्रॉल कर रही हैं। एंड अगर मैं अपने टेक्स्ट पे होवर करूँ तो उसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है। तो इसको हम बनाएंगे इस वीडियो में using H T M L C S S. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमने जो इमेजेस यूज़ की हुई हैं उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन कर रखा है इन्फिनाइट स्क्रॉल, और यहाँ पे हमारे पास Images फोल्डर हैं जिसमें हमारे पास इमेजेस हैं जिन्हें हम यूज़ करेंगे। एंड इनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बना लेंगे index dot H T M L. Styles के लिए बना लेंगे styles dot C S S. Index dot H T M L चलते हैं और यहाँ पे अपना बॉयलरप्लेट कोड ले आएंगे। टाइटल में हम कर देंगे इन्फिनाइट स्क्रॉल एंड अपने स्टाइल्स को लिंक कर लेंगे, link styles dot C S S. Body में चलते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं इन्फिनाइट स्क्रॉल। सेव करेंगे और हम गो लाइव पे क्लिक करेंगे और हमारी वेबसाइट यहाँ पे लाइव हो जाएगी। तो ये हमने किया लाइव सर्वर एक्सटेंशन को यूज़ करके। तो आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने इंडेक्स डॉट एच में और यहाँ पे कोड लिखना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक डिव लगाएंगे जिसको हम क्लास देंगे स्क्रॉल। अब इस डिव के अंदर एक और डिव और इसके अंदर स्पैन टैग, इसके अंदर हम लिखेंगे एच टी एम एल, एक और स्पैन, तो इसको कॉपी करेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे कर देते हैं CSS. ऐसे ही अब हमें जावास्क्रिप्ट, रिएक्ट जे एस, फिग्मा, फोटोशॉप ये सब लिखना है, तो उसको मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। सो ये सब आ गया हमारे पास और इस डिव को हम एक बार फिर से यहाँ पे कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। तो हमारे पास दो बार H T M L, C S S, JavaScript, React J S ये सब आ गया। अब चलते हैं अपने स्टाइल्स में और स्टाइलिंग देना स्टार्ट करते हैं। First of all all element select करेंगे हम, मार्जिन दे देंगे ज़ीरो, पैडिंग दे देंगे ज़ीरो, फॉन्ट फैमिली कर देंगे Poppins and sans serif, box sizing कर देंगे बॉर्डर बॉक्स। अब अपनी बॉडी में स्टाइलिंग देते हैं, बॉडी डिस्प्ले कर देंगे flex, justify content center, align items center, min height hundred V H, background कर देंगे ब्लैक, and flex direction column. Save करते हैं तो अभी बैकग्राउंड हम वाइट ही रहने देते हैं क्योंकि हमें अभी स्टाइलिंग करनी है। तो अभी हमारा H T M L C S S JavaScript ये सब सेंटर में आ चुका है। अब इसके बाद हमारा स्क्रॉल वाला डिव है तो उसको स्टाइलिंग देते हैं। यहाँ पे आते हैं डॉट स्क्रॉल, इसको हम पोजीशन दे देंगे रिलेटिव, डिस्प्ले कर देते हैं फ्लेक्स, विड्थ दे देंगे 700 पिक्सल, ओवरफ्लो कर देंगे हिडन। तो अब हमारे पास H T M L C S S ये इधर आ रहा है और ये वाला इधर आ रहा है। अब इस पर वेबकिट मास्क इमेज लगाते हैं, linear gradient 90 degree, transparent, white 20%, white 80% transparent. Save करते हैं तो अब हमारे पास ये साइड में मास्क इमेज लग चुकी है। तो साइड में हमें ऐसा लग रहा है थोड़ी सी फेडेड हमें ये दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद स्क्रॉल में हमारा डिव आता है तो उसको चल देते हैं डॉट स्क्रॉल डिव, यहाँ पे वाइट स्पेस कर देंगे नो रैप। तो अब हमारे पास ये सारा कुछ एक लाइन में आ गया। अब इसके बाद इसको और स्टाइलिंग देते हैं। तो यहाँ पे हमारे स्पैन टैग हैं, स्क्रॉल के अंदर डिव के अंदर स्पैन टैग, तो इनको हम स्टाइलिंग देते हैं। तो यहाँ पे आते हैं dot scroll div span, display कर देंगे इनलाइन फ्लेक्स, मार्जिन कर देते हैं 10 पिक्सल, लेटर स्पेसिंग कर देंगे 0.2 ई एम, बैकग्राउंड कर देंगे 333, कलर कर देंगे वाइट, पैडिंग दे देते हैं 5 pixel and 10 pixel, border radius दे देंगे 5 पिक्सल। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये बॉक्सेस ऐसे आ रहे हैं। अब हम ऊपर यहाँ पे कलर को ब्लैक कर सकते हैं 0 0 0। तो अब हमारे पास ये H T M L C S JavaScript कुछ ऐसे आ रहा है। अब इसके बाद इन पे होवर करने पे हमारा, हमारा इनका कलर चेंज हो रहा है, तो उसके लिए यहाँ पे आते हैं dot scroll div span hover.
तो इस पर इसका बैकग्राउंड हो जाए hash three F D two F nine and cursor कर देंगे पॉइंटर। सेव करते हैं तो अब अगर होवर करते हैं तो हमारा कलर चेंज हो रहा है। और इस पर हम लगाते हैं ट्रांजिशन 0.5 सेकेंड। सेव करते हैं तो अब कलर हमारा चेंज हो रहा है। अब इसके बाद हमें इस पर एनिमेशन लगानी है तो वो लगा देते हैं। तो उसके लिए ऊपर आते हैं और यहाँ पे हमारा डिव है ये, इस पे लगाएंगे हम एनिमेशन, नेम दे देंगे स्क्रॉल। अब हमें टाइम देना है तो टाइम का हम सेट करेंगे इंडेक्स डॉट एच में। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे स्टाइल और यहाँ पे वेरिएबल ले लेंगे टाइम और यहाँ पे कर देते हैं ट्वेंटी सेकेंड। सेव करते हैं, स्टाइल्स में चलते हैं और यहाँ पे हम दे देंगे वेरिएबल टाइम, इसके बाद लीनियर एंड इन्फानाइट। अब यहाँ पे की फ्रेम्स देते हैं, at the rate key frame, identifier हमारा स्क्रॉल, इसके अंदर ज़ीरो परसेंट पे ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट एक्स कर देंगे हम हंड्रेड परसेंट एंड हंड्रेड परसेंट पे transform translate X minus hundred percent. Save करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ये स्क्रॉल एनिमेशन चल रही है और ये हमारे पास इन्फिनाइटली स्क्रॉल होता रहेगा। तो अभी इसको और सेट करते हैं, जैसे हम रिफ़्रेश कर रहे हैं तो यहाँ पे बड़ी टाइम के बाद आ रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे dot scroll div nth child to, इस पे हम एनिमेशन लगा देंगे scroll to variable time linear and infinite और इस पे एनिमेशन डिले लगा देंगे calculate variable time divide by minus two और यहाँ ऊपर भी एनिमेशन डिले लगा देंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय माइनस वन और अपनी स्क्रॉल टू एनिमेशन भी बनाते हैं यहाँ पे। तो स्क्रॉल टू में हम क्या करेंगे, यहाँ पे कर देते हैं ज़ीरो एंड यहाँ पे कर देंगे माइनस टू हंड्रेड। सेव करते हैं तो अब हमारे पास जैसी पेज लोड हुआ वैसे ही हमारे पास ये एनिमेशन स्टार्ट होगी। अब हमारे पास ये एनिमेशन आ रही है और अगर हम होवर करें तो हमारे एलिमेंट्स का बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो रहा है। अब ऐसे ही हम इसको कॉपी पेस्ट करके नीचे भी लगा सकते हैं। तो इसी को हम कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट, ऐसे ही पेस्ट पेस्ट, तो हमारे पास यहाँ पे फोर लाइंस आ गई और सबके लिए हम अलग अलग टाइम सेट कर सकते हैं। तो ऊपर चलते हैं और इनको मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ पे सबके लिए हम अलग अलग टाइम सेट कर सकते हैं। इसको हम देते हैं थर्टी सेकेंड्स, इसको हम दे सकते हैं ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स, इसको हम दे देंगे फोर्टी सेकेंड्स। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये सारे अलग अलग चल रहे हैं। अब इसके बाद हम इमेज लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आते हैं नीचे और यहाँ पे भी एक डिव बनाएंगे जिसको हम क्लास देंगे scroll and I M G box. तो अभी हमारे पास डिव बन गया है और इस डिव पे भी हम स्टाइल देते हैं टाइम और इसमें हम टाइम देते हैं ट्वेंटी फाइव सेकेंड। अब इस डिव के अंदर चलते हैं और एक और डिव बनाएंगे और इस डिव के अंदर हम इमेजेस लगाएंगे। तो यहाँ पे सोर्स दे देंगे इमेजेस, फर्स्ट ऑफ ऑल हम रख देंगे H T M L dot P N G. Save करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे एच टी एम एल की इमेज आ गई है। अब ऐसे ही अब हम सारी इमेजेस लगाएंगे तो मैं उनको कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे लगा देता हूँ। सेव करते हैं तो अब हमारे पास सारी इमेजेस आ गई। कुछ बड़ी होंगी कुछ छोटी होंगी, तो इसलिए अभी ये कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं। ऐसे ही अब हम इस डिफ को कॉपी करेंगे और नीचे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो अब यहाँ पे हमारे पास नीचे ये इमेजेस आ रही हैं। तो कोई इमेज बड़ी है कोई इमेज छोटी है, तो इनका हम साइज़ सेट करेंगे। तो उसके लिए हम चलेंगे अपने स्टाइल्स में, सबसे नीचे चलते हैं और यहाँ पे dot I M G box I M G, इसको हम मैक्स विड्थ दे देंगे हंड्रेड पिक्सल एंड स्केल कर देते हैं ज़ीरो पॉइंट एट। सेव करते हैं तो अब हमारी ये इमेजेस यहाँ पे आ रही हैं। कोई इमेज ऊपर है कोई इमेज नीचे है, तो उसके लिए हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे dot I M G box div है, उसके अंदर हमारा डिस्प्ले कर देंगे फ्लेक्स, अलाइन आइटम्स कर देंगे सेंटर एंड जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे सेंटर। सेव करते हैं तो अब हमारे पास सारी इमेजेस सेंटर में आ चुकी हैं। तो अब ये हमारा infinite scroll animation कंप्लीट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्फिनाइट स्क्रॉलिंग हो रही है हमारे पास, नीचे इमेजेस पे भी हो रही है और ये हमारा टेक्स्ट भी इन्फिनाइटली स्क्रॉल हो रहा है।
अब हम इसको फुल स्क्रीन में देखते हैं तो फुल स्क्रीन में हमारे पास कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो हमारा ये infinite horizontal scroll animation complete हो चुकी है using H T M L C S S. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी कई सारी ऐसी वीडियोज़ हैं, H T M L C S S projects हैं, जैसे Spotify clone, Netflix sign in page clone, Google clone, तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। एंड और भी कई सारी प्लेलिस्ट जैसे जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स हैं बिगिनर्स के लिए, टेलविंड CSS ट्यूटोरियल्स हैं, CSS ट्रिक्स हैं, रिएक्ट ट्यूटोरियल्स हैं, तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.